अब लालू क्या कह रहे हैं, कोई डील नहीं हुई है, मगर उनको चीफ मिनिस्टर के रूप में देखना चाहते हैं तेजस्वी यादव की वहाँ की जनता। और उनकी जितनी भी राजनीति रही वो परिवार के पीछे ही रही कि मेरी बेटी, मेरा लड़का, मेरी बीवी मुख्यमंत्री बन जाए, उसके बाद मेरा लड़का बन जाए, ये उनकी साफ डीलिंग रही। नीतीश कुमार से लालू डरते भी हैं इस बात पे, नीतीश कब पलटी मार जाएं, इस चीज़ को लालू समझते हैं, नीतीश भी समझते हैं। तो लालू बहुत सधा हुआ निशाना कर रहे हैं, मगर वो जानते हैं कि हम नीतीश से वोट में आगे हो सकते हैं, सब चीज़ में हो सकते हैं, मगर पलटी मारने में नीतीश से, नीतीश जो हैं कभी भी किसी को सत्ता अपने आगे दे ही नहीं सकते हैं। उन्होंने न ही सुशील मोदी को दी, न किसी को दी। और उनका बहुत यह है कि लंबी राजनीति खेलना। नीतीश तो कभी भी, आपको बता रहे हैं, जब तक वो जीवित रहेंगे तब तक राजनीति में अपनी दखलंदाजी देते रहेंगे।
नमस्कार, स्वागत है आपका HDV News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बिहार में गठबंधन की सरकार में दरार पड़ती दिखाई दे रही है। जिस तरीके से नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं, उन पर आरोप लग रहे हैं कि दरअसल उन्होंने आरजेडी के साथ डील की है कि तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाया जाए। उपेंद्र कुशवाहा जो कि जेडीयू से अलग हो चुके हैं, उन्होंने ये आरोप लगाया था, लेकिन इन आरोपों पर अब लालू प्रसाद यादव का एक बयान सामने आया है। उन्होंने ये तो कहा है कि जेडीयू के साथ नीतीश कुमार के साथ कोई डील नहीं हुई, लेकिन जनता चाहती है कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बने। और इस पूरे मामले पर विस्तार से बातचीत करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी मेरे साथ हैं। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल ये है कि लालू प्रसाद यादव ये भी कह रहे हैं कि जेडीयू के साथ कोई डील नहीं हुई है, लेकिन ये भी उनके मन में है कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बने, भले ही वो ये कह रहे हों कि जनता चाहती है कि तेजस्वी मुख्यमंत्री बने। आखिर लालू चाहते क्या हैं, ये सवाल है।
देखिए, लालू की एक एज हो गई है और लालू के पास जो लालू का मेन वो रहा शुरू से ऑब्जेक्ट, पुत्र मोह परिवार मोह, ये रहा शुरू से। और उनकी जितनी भी राजनीति रही वो परिवार के पीछे ही रही कि मेरी बेटी, मेरा लड़का, मेरी बीवी मुख्यमंत्री बन जाए, उसके बाद मेरा लड़का बन जाए, ये उनकी साफ डीलिंग रही। तो इस समय है कि आपने देखा होगा हर युग में रहा, द्वापर में धृतराष्ट्र को पुत्र मोह था, त्रेता में भी पुत्र मोह था, तो सभी को पुत्र मोह रहता उनके अंदर भी। अब वो इसलिए कह रहे हैं कि ऐसी कोई डील नहीं हुई है, चूँकि वो जान गए हैं इस समय चला चली का बेला है। दूसरा, नीतीश कुमार से लालू डरते भी हैं इस बात पे, नीतीश कब पलटी मार जाएं तो कह कहा नहीं जा सकता। दूसरी बात, नीतीश कुमार BJP के साथ भी खूब रहे, इनके साथ भी रहे, परंतु जब भी उन्होंने पलटी मारी कोई जान नहीं पाया। इसके पहले वो एकदम से इनके साथ हुए और उन्होंने 2015 में उनके साथ गठबंधन किया और गठबंधन करने के बाद गठबंधन तोड़ दिया और एक दिन पता चला कि नीतीश कुमार ने इनका साथ छोड़ दिया। और BJP से जब शपथ हो गई, जब शपथ होने जा रही थी तब लालू को मालूम हो गया BJP के साथ गठबंधन हो गया।
इधर फिर उन्होंने BJP के साथ छोड़ दिया। तो ये लालू भी जानते हैं कि अगर हम एकदम से कह देंगे डील वाली तो नीतीश का दूसरा है क्या, नीतीश अभी दिल्ली गए थे, दिल्ली जा कर के उनको kejriwal वगैरह से मिलने वाले थे, तो kejriwal उनसे मिले नहीं। kejriwal इनसे भी ज़्यादा चालाक निकला नीतीश कुमार से। तो जब मिले नहीं, अच्छा ये भी और किसी से मिलने नहीं गए, तो इनको बड़ा दुख हुआ। और लालू समझ गए कि नीतीश के दिमाग में कुछ और कुछ चल रहा है, क्योंकि नीतीश को अभी तक कोई समझ नहीं पाया। और नीतीश का ना राजनीति में कोई दोस्त है ना दुश्मन है, नीतीश का सीधा है सत्ता, सत्ते के उसमें बंटवारा है। क्या वहाँ एक वो चल रही है कि डील ये हुई थी कि आ, हम मुख्यमंत्री रहेंगे, उनको उप मुख्यमंत्री बना देंगे। इन्होंने धीरे से उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री पद से भी हटा दिया। अब वहाँ जांचें शुरू हो गई और जांच की उनकी तारीख है। इधर लालू की भी वो है, तेजस्वी की भी पच्चीस तारीख को उनकी डेट है और उनके ऊपर ईडी का भी सम्मन है। तो वो जान गए हैं कि हमें लगता है कि नीतीश का ये इनडायरेक्ट वे पे पूरा पूरा गेम है, इसलिए उन्होंने कहा कि कोई डील नहीं हुई है। और डी अब मगर उन्होंने ये जोड़ दिया कि 2025 में जो जनता है वो मुख्यमंत्री जो है वो इनको देखना चाहती है, तेजस्वी को। तो उनको उन्होंने पुत्र मोह भी जाहिर कर दिया और बहुत सधा हुआ निशाना मारा है। उसकी वजह बता रहे हैं। अब लालू क्या कह रहे हैं, कोई डील नहीं हुई है, मगर उनको चीफ मिनिस्टर के रूप में देखना चाहते हैं तेजस्वी यादव की वहाँ की जनता। तो ये उन्होंने अपना राजनीतिक अपने हित। अब है क्या कि अभी वहाँ से जमा खान ने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर के लिए नीतीश होंगे सबसे बेहतर। तो हुआ क्या था, शत्रुघ्न सिन्हा और बंगाल में बंगाल में वहाँ के टीएमसी ने कहा कि प्रधानमंत्री के लिए ममता बनर्जी होंगे। तो उसके तुरंत ही जवाब में जमा खान ने कहा और जनता दल के और भी कई लोगों ने कहा कि नहीं नीतीश बेटर होंगे। फिर इधर संयोजक की बात हो रही है, इसके I N D I A गठबंधन के संयोजक की बात हो रही है। तो संयोजक में पोजीशन इस समय ये है कि नीतीश कुमार स्वयं बनना चाहते हैं, वो हल्का सा रुष्ट भी कि उनको नहीं बनाया गया। लालू ने उस पर भी बयान दे दिया, उस पर उन्होंने कहा कि संयोजक होंगे मगर कुछ कुछ प्रांतों के समूह होंगे, और उन्होंने क्लियर कर दिया कि ये बिहार जो है बिहार का एक समूह होगा जिसमें जहाँ जहाँ तक झारखंड हो सकता है, यूपी का समूह अलग होगा। तो लालू ये भी चाह रहे हैं कि मैं बैलेंस बना रहा हूँ यादव वोट पे, मैं बिहार और झारखंड में भी यादव वोट बैलेंस हूँ, यूपी वाला अलग है, मुलायम सिंह हमारे रिश्तेदार, हमारी लड़की उनके यहाँ भी आई है, हम उन, उनको डील कर लेंगे। इस तरह से हम पूरे नेता बने रहे। दूसरा उन्होंने क्लियर कर दिया संयोजक जो है वो कुछ राज्यों के होंगे, उनका एक अध्यक्ष होगा। ये उन्होंने तो उन्होंने ये भी दे दिया है इनको कि नीतीश को हम हल्का सा, नीतीश अगर वहाँ ऊपर संयोजक बनना चाहते हैं विपक्ष के अध्यक्ष, वो तभी बन सकते हैं जब हमारे उसको डील करें, हमारे बच्चे को चीफ मिनिस्टर बना दें और खुद प्रधानमंत्री के उस पर ही अध्यक्ष बन जाए।
लेकिन लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि इससे पहले नीतीश कुमार भी एक बार कह चुके हैं कि 2025 25 का जो विधानसभा चुनाव है वो तेजस्वी यादव के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। तो नीतीश कुमार पर क्या कोई दबाव है? जब आरजेडी के साथ उन्होंने गठबंधन किया तो क्या कोई डील वाकई हुई थी? ये सवाल लगातार उन्हीं की पार्टी के नेता जो बगावत कर चुके हैं वो पूछ रहे हैं।
देखिए, जब उन्होंने एक बार तेजस तेजस्वी की ओर इशारा करके कहा था तो उसके पीछे हम बता दें, उसी के पहले राजद की एक मीटिंग हुई थी। राजद की मीटिंग में उनको ऐसा लग रहा था कि शायद ये लोग हमको समझ गए हैं और हमसे किनारा कर सकते हैं। तो उस समय उन्होंने उसको आ, मतलब वो जो राजद के नेताओं को, राजद को मतलब उनको शांत करने के लिए बात कही थी। नीतीश जो हैं कभी भी किसी को सत्ता अपने आगे दे ही नहीं सकते हैं। उन्होंने न ही सुशील मोदी को दी, न किसी को दी। और उनका बहुत यह है कि लंबी राजनीति खेलना, जब तक मैं जीवित हूँ तब तक मैं राजनीति हूँ। और नेताओं में संन्यास नाम की चीज़ बहुत कम है। दूसरा, बिहार में तो बिल्कुल नहीं, नीतीश तो कभी भी आपको बता रहे हैं जब तक वो जीवित रहेंगे तब तक राजनीति में अपनी दखलंदाजी देते रहेंगे। लालू भी आज इतने बीमार होने के बावजूद भी, इतना सब होने के बावजूद भी राजनीति में उतना इंटरेस्ट रखते हैं। नालंदा इनका क्षेत्र है तेजस्वी का, वह अब पटना में भी कल रात को ये हुआ कि वहाँ पे गोलीकांड हुए तो कानून व्यवस्था वहाँ इतनी बिगड़ गई है। अभी पाँच छः रोज पहले वहाँ पे जागरण का एक पत्रकार वहाँ पे बिहार में मार दिया गया, जबकि वो बेचारा बराबर कह रहा था कि मेरी जान खतरे में, उसका भाई भी उसके पहले मार दे। मनीष कश्यप के साथ भी इतना ज़्यादा वहाँ पर हुआ कि मनीष कश्यप की वजह से जनता परेशान है, जनता वो कि उस व्यक्ति को बेवजह जेल भेज दिया गया, एनएसए लगा दिया गया। तो लालू भी देख रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि सारा ठीकरा नीतीश के उस पर जाए। ये निश्चित है कि अगला जो चुनाव है विधानसभा का और लोकसभा का, निश्चित तौर पे लालू नीतीश की अलग-अलग राय हों, राहें होंगी। और नीतीश की आपको बताना है, नीतीश का कुछ भी नहीं कहा जा सकता, कब वो पलटी किधर मार जाए, इस इसलिए इन्होंने ऐसा बयान दिया है।
तो लालू प्रसाद यादव ने एक और बयान दिया है और वो बयान है जो INDIA गठबंधन तैयार हुआ है। राहुल गांधी के लिए उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी हो या फिर कोई भी हो, जो चेहरे का कहीं ना कहीं चुनाव है वो लोकसभा चुनाव के बाद ही तय होगा। तो एक तरफ वो राहुल गांधी को दुल्हा बनाना चाहते थे, लेकिन अब वो उस बयान से भी पलट रहे हैं और कह रहे हैं कि अभी ये तय नहीं होगा, चुनाव के बाद ही तय होगा।
देखिए, मैं आपको लालू जी के बारे में बता दूं, लालू जी का आज से नहीं, शुरू से राजनीतिक में उसमें वो ऐसी बात कह देते, दखलंदाजी हमेशा बनाए रहे विपक्ष में। आपको बता रहे हैं, बहुत पहले मुलायम सिंह यादव का जब प्राइम मिनिस्टर बनाने की बात हुई थी तो लालू ने उस समय कहा था, लालू ने विरोध किया था। जब मुलायम सिंह, जब लालू अपनी लड़की की शादी में बारात लेकर के गए तो मुलायम सिंह ने उस समय सार्वजनिक रूप में कह दिया था कि कल तक हमको प्रधानमंत्री ने बनाया, आज अपनी लड़की को ब्याहने आए, उन्होंने कह दिया। तो लालू ने गुजराल जी को और देवेगौड़ा जी को और बीपी सिंह जी को और चंद्रशेखर जी को प्रधानमंत्री बनवाने पे अगर किसी के महती भूमिका रही तो इसमें कोई शक नहीं, लालू की रही। लालू अब भी दखलंदाजी करना चाहते हैं, परंतु अब लालू आउटडेटेड हो गए। नीतीश की आपको बता रहे हैं, नीतीश का पहले से ग्राफ काफ़ी गिर गया है, इस बात को लालू जानते हैं, मगर लालू डरते हैं कब ये पलटी मार जाए। मैं आपको बहुत छोटी सी बात बताए देना हूँ, अभी जो 2020 में चुनाव हुए थे उसमें 125 सीटें NDA को मिली थी, 125 सीटें, जिसमें जेडीयू की, Janata Dal-United की नीतीश कुमार की सीटें 28 कम हो गई थी और उसको सिर्फ 43 सीटें मिली थी। मतलब 2015 से 28 सीटें कम होना बहुत बड़ी मायने, और बहुत कम 43 सीटें। BJP को 74 सीटें मिली थी, 2015 से 21 सीटें ज़्यादा हुई थी। अब BJP का जो वोट ऑफ परसेंटेज था वो 19 की जगह 24 परसेंटेज हो गया था। इधर क्या हुआ है कि कुशवाहा वोट BJP से मिल गया है, उधर मुसार वगैरह और दलित BJP के साथ, तो वहाँ का एवरेज ये लगा जा, लगाया जा रहा है कि BJP 30 परसेंटेज से ऊपर हो गई है, 30 के लगभग 33-32 परसेंटेज के लगभग वोट पा रहे। जदयू का जो वोट ऑफ परसेंटेज है वो पहले से काफ़ी गिर गया है, और गिरने की पोजीशन ये है कि जदयू के एमएलए भी कम जीते थे, तो इस चीज़ को लालू समझते हैं, तो मजबूरी में वो ये चाह रहे हैं कि अगर जदयू का हमारे साथ साथ बने रहे, मगर वहीं कुर्मी क्षत्रिय जो वोट है वो यादव वोट के साथ वोट नहीं करना चाहता, मुस्लिम वोट, क्योंकि कुर्मी क्षत्रिय नीतीश कुमार के साथ है और लालू जो है वहाँ पे माई का गठबंधन है, यादव और मुस्लिम का गठबंधन, मगर कुर्मी उस गठबंधन में किसी सूरत में शामिल नहीं होना चाहता है, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में कुर्मियों का गठबंधन मुस्लिम के साथ अभी तक नहीं हो पाया बड़े पैमाने पे, या किसी भी स्टेट लेवल पे नहीं हो पाया। इस चीज़ को लालू समझते हैं, नीतीश भी समझते हैं, तो लालू बहुत सधा हुआ निशाना कर रहे हैं, मगर वो जानते हैं कि हम नीतीश से वोट में आगे हो सकते हैं, सब चीज़ में हो सकते हैं, मगर पलटी मारने में नीतीश से, तो इसीलिए उन्होंने ये बयान दिया है बड़े एक राजनीतिक उस पर। मगर लालू की गुगली कहाँ तक सफल होती, मगर आप बिल्कुल मान लीजिए जैसे त्रेता में धृतराष्ट्र थे, ऐसे इस समय उनको पुत्र मोह है, किसी तरह से मेरा बेटा कुछ बन जाए।
लालू की गुगली का जिक्र किया, लेकिन सवाल तो यहाँ ये भी है कि लालू तो खुद जमानत पर बाहर हैं, जेल उन्हें कभी भी जाना पड़ सकता है, अलग-अलग घोटाले हैं, केस हैं, लेकिन इन सब के बीच आपने ये कहा कि 2025 में जब विधानसभा चुनाव, आ, बिहार में होंगे तो राहें अलग-अलग होंगी, लेकिन इसका कितना फायदा जो है वो बिहार में BJP को मिलेगा?
आप ठीक कह रहे हैं, लालू ने गुगली जरूर फेंकी है, मगर कभी-कभी क्या होता है कि जब बॉलर फेंकता है तो वहाँ पर एक निश्चित लाइन होती है, अगर उससे आगे हो जाता तो उस बॉल को वैलिड नहीं माना जाता। तो लालू ने गुगली फेंकी तो है, मगर वो वहाँ से वो एक प्रकार से उसका जो उनका बॉलर है वो आगे बढ़ कर के फेंक गया है। तो लालू ने आगे बढ़ के फेंका, इसलिए लालू के गुगली जो है, और वो गुगली मास्टर है खेलने के नीतीश कुमार। और जो 2024 में पोजीशन है, निश्चित तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ तैंतीस परसेंटेज के लगभग ये BJP आ रही वहाँ पे। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये लालू के ग्रुप का आकलन है। उन्होंने ये कहा है कि BJP को जब उस समय 25-24 परसेंटेज वोट मिला था, इधर कुशवाहा वोट मिल गया, हरजन वोट जुड़ गया, हरजन टोटल वोट जा रहा, मुसाहर टोटल जा रहे हैं और मांझी टोटल जा रहा है, और आपको बता रहे हैं रामविलास पासवान का लड़का जा रहा है, और कई दलित टोटल दलित जा रहे हैं। तो उससे ऐसा लग रहा है कि BJP का लालू समझदार है राजनीतिक रूप में, ये ही स्थिति है।
तो इस पूरे मामले पर, अ, वरिष्ठ पत्रकार अजय जी का यही कहना है कि लालू प्रसाद यादव का जो ये बयान है ये जाहिर तौर पर पुत्र मोह को दिखाता है और उनका आकलन ये भी है कि आने वाले वक्त में जब बिहार में विधानसभा चुनाव होंगे या फिर उससे पहले 2024 में लोकसभा चुनाव होंगे तो जाहिर तौर पर आरजेडी और जेडीयू की राहें अलग-अलग हो सकती हैं, क्योंकि जिस तरीके की बयानबाजी का दौर चल रहा है वो बयानबाजी फिलहाल यही इशारा कर रही हैं। इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।